हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Dear learner's में। और आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं Evs Pedagogy के क्वेश्चंस के बारे में। और जो हमारी सीरीज़ चल रही थी जिसमें हम evs की जो हमारी Pedagogy है उसके क्वेश्चंस को डिस्कस कर रहे थे, और इसमें हमारी जो तीन क्लासेज हैं ऑलरेडी कंप्लीट हो चुकी थी, और ये हमारी क्लास नंबर फोर है जिसमें भी हम जो फिफ्टीन क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं evs की Pedagogy में उनको यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो पिछली क्लासेज अगर आपने अभी तक नहीं देखी तो आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाएंगे तो वहाँ पर आपको ये क्लासेस मिल जाएंगी, जिससे आप वो पिछली क्लासेस भी देख सकते हैं जो कि आपको लाइव क्लास में मिलेंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। और उससे पहले कुछ हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं जिसे आप कनेक्ट कर सकते हैं, और जो भी आपको इन्फॉर्मेशन लेनी है, जो भी आपकी क्वेरी है वो आप वहाँ से डिस्कस कर सकते हैं। और साथ ही साथ पीडीएफ के लिए ज़रूर जुड़े हमारे टेलीग्राम चैनल से, जो कि Dear learner's के नाम से टेलीग्राम चैनल भी हमारा अवेलेबल है। तो आज देखते हैं सबसे पहला जो हमारा क्वेश्चन है वो कौन सा है। तो पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा समूह evs पाठ्यक्रम में सुझाए गए छह थीमों में से चार में से सही ढंग से प्रस्तुत करता है। तो हम मल्टीपल टाइम पढ़ चुके हैं जो हमारी छह थीम हैं उनके बारे में। छह थीम हैं और चार हमारी उप थीम है जिनको कि evs के करिकुलम में रखा गया है, आपके evs के पाठ्यक्रम में रखा गया है। तो उनमें जैसा कि हमने आपको बताया था कि जो परिवार एवं दोस्त है, भोजन है, पानी है, यात्रा है, ये सभी क्या हैं, ये आपकी सभी थीम की श्रेणी में आते हैं। अब यहाँ पर अगर हम बात करें तो पौधे, जानवर, लेकिन अगर हम बात करें पौधे और जानवर की तो ये आ, कहीं ना कहीं पदार्थ इसमें आ गया जो कि आपका थीम में शामिल नहीं है। फिर आता है परिवार और दोस्त, भोजन, पानी और मात्रा। तो ये हमारा सही आंसर होगा क्योंकि ये छः थीम में से चार थीम आपकी यहाँ पर दी गई हैं। तो ये आपकी चार थीम है। अब चीज़ें जो हम बनाते हैं ये भी हमारी थीम है, लेकिन आगे इसमें पदार्थ आ गया तो ये हमारी थीम नहीं है, इसमें पदार्थ आ गया तो ये हमारी थीम नहीं है। तो सेकेंड नंबर ऑप्शन आपका सही होगा। अगला क्वेश्चन है, शिक्षार्थी के पोर्टफोलियो बनाने के लिए सबसे अच्छे तरीके कौन से हैं? तो पोर्टफोलियो को देखिए बनाने के लिए कुछ तरीके हैं। पोर्टफोलियो का मतलब होता है एक प्रकार से आकलन करना, जो भी विद्यार्थी है, जो भी बच्चा होगा उसके क्या करना, उसके आकलन करना, क्या उसकी टैलेंट का जो आकलन करना होता है उसे पोर्टफोलियो में रखा जाता है। जैसे कि आप मार्कशीट वगैरह देखते हैं तो एक विशिष्ट कारण के आधार पर पोर्टफोलियो में शामिल किए जाने वाले काम का चयन करना, तो ये बिल्कुल एक अच्छा तरीका हो सकता है पोर्टफोलियो बनाने का। फिर एक विद्यार्थी के काम की सभी वस्तुओं का चयन करना, देखिए इसका पोर्टफोलियो से कोई लेना देना नहीं है। एक शिक्षार्थी के काम की जो सभी वस्तुएं हैं उनके चयन करने का पोर्टफोलियो से लेना देना नहीं है। फिर शिक्षार्थी से अपने काम का चयन और उसको अपने पोर्टफोलियो में शामिल करवाना, ये बिल्कुल सही बात है। फिर एक समय अवधि में शिक्षार्थियों के कामों के विभिन्न स्तरों को इकट्ठा करना, तो पोर्टफोलियो में कहीं ना कहीं उसके द्वारा जो किए गए कार्य हैं, जो भी एक्टिविटीज़ हैं, उनका रिकॉर्ड रखा जाता है। तो ए, सी और डी हमारे सही तरीके हो सकते हैं इसमें पूरी तरीके से पोर्टफोलियो को तैयार करने के लिए।
अब अगला क्वेश्चन है यहाँ पर एनसीएफ 2005 के अनुसार, जो कि करिकुलम एक तैयार किया गया था, निम्नलिखित में से कौन सा evs के पाठ्यक्रम के बारे में सही है? तो आपको बताना है चार में से क्या evs के पाठ्यक्रम से रिलेटेड है जो कि एनसीएफ 2005 में यहाँ पर बताया गया था। तो इसमें अगर हम बात करें तो पहला है जो हमारा वो है evs पाठ्यक्रम को पर्यावरण शिक्षा सामाजिक विज्ञान के एकीकृत रूप में प्रस्तुत किया गया है। और फिर evs का पाठ्यक्रम सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा का एक विषयगत एकीकरण है। फिर है evs का पाठ्यक्रम विज्ञान पर्यावरण शिक्षा का एकीकरण है। evs का पाठ्यक्रम विज्ञान सामाजिक विज्ञान और पर्यावरण शिक्षा का एकीकरण है। तो देखिए ये जो हमारा यहाँ पर पॉइंट आता है वो पॉइंट सही है जो कि है 4 नंबर, यानी कि evs में आपका क्या क्या शामिल किया गया है। evs में ही आपको, क्योंकि जो 1 टू 5 हमको evs पढ़ाई जाती है प्राथमिक स्तर पर, तो evs में आपका शामिल होता है साइंस सब्जेक्ट हो गया, उसके बाद आपकी सोशल साइंस हो गई और उसके बाद evs यानी इन्वायरमेंट साइंस और सोशल साइंस, तीनों का जो मिला जुला स्वरूप है, एकीकृत रूप है, हाँ, उसे ही पाठ्यक्रम में रखा गया है। आ, किसके? evs के पाठ्यक्रम में रखा गया है। अगला क्वेश्चन है, एक evs शिक्षक अपने शिक्षार्थियों को पड़ोस में इस्तेमाल होने वाले सभी ईंधनों पर एक सर्वेक्षण करने को कहता है और इस सर्वेक्षण के संचालन के दौरान कौन सी प्रक्रिया कौशल को विकसित करेगी? तो कोई शिक्षक है और वो शिक्षक क्या कर रहा है कि जो भी शिक्षार्थी हैं, जो विद्यार्थी हैं, उनको ईंधन पर एक सर्वेक्षण करने को कहता है और इसके दौरान उस इस सर्वेक्षण में कौन सा कौशल विकसित होगा वो आपको बताना है। तो इसमें है परिकल्पना बनाना, समालोचनात्मक चिंतन, रिकॉर्डिंग और सुनने के कौशल, पूर्व अनुमान और रिपोर्टिंग कौशल। तो सही आंसर होगा रिकॉर्डिंग यानी अभिलेखन और सुनने के कौशल। तो ये हमारा जो कौशल है वो विकसित होगा, क्योंकि जो यहाँ पर क्या करना है, सर्वेक्षण करना है, तो कहीं ना कहीं आप रिकॉर्ड करेंगे, रिकॉर्डिंग करेंगे और जो भी सुनने से रिलेटेड होगा, अभिलेखन होगा, उससे यहाँ पर कौशल विकसित होगा। फिर है अगला क्वेश्चन, सीखने के लिए निरंतर आकलन के आवश्यक तत्व क्या हो सकते हैं? यानी जो सीखने के लिए किस प्रकार से आकलन हो रहा है उसके जो भी इम्पोर्टेंट फैक्ट हैं, आवश्यक तत्व हैं, वो कौन-कौन से होंगे आपको यहाँ पर बताना है। और इसमें इसका उपयोग बच्चे के बारे में फैसला सुनाने के लिए किया जाता है। तो देखिए जो आकलन उसका करना है, हम इस आधार पर यहाँ पर अगर हम बात करें तो इस आधार पर हम उसका आकलन नहीं करते हैं, तो फैसला सुनाने के लिए किया जाता हो, ऐसा हम यहाँ पर नहीं करते। फिर है जो यहाँ पर अगर हम तो ए नंबर जो अपना हमारा आंसर है वो यहाँ पर क्या होगा, सही होगा। यानी जो भी आकलन किया जाता है, जो भी इसका तत्व होगा उसमें आपका ए तो शामिल होगा ही। तो इसका उपयोग बच्चे के बारे में फैसला सुनाने के लिए ही किया जाता है और इसे सीखने की स्थितियों में भी क्या किया जाना चाहिए, निहित किया जाना चाहिए। तो इसको क्या किया जाना चाहिए, जो भी इसी सीखने की स्थितियाँ उसमें निहित किया जाना चाहिए, तो ये आंसर सही नहीं होगा। फिर है या शिक्षकों को उनके शिक्षण अधिगम विधि को समायोजित करने की गुंजाइश प्रदान करता है, तो बिल्कुल सही बात है। जो अधिगम विधि है शिक्षकों की उसमें समायोजित रहेगी अगर हम इन तत्वों को, इन आकलन को यहाँ पर शामिल करेंगे। और ईसाई विद्यार्थियों को काम की निगरानी और सुधार के लिए कोई गुंजाइश प्रदान नहीं करता, तो ये जो हमारा पॉइंट है ये यहाँ पर गलत होगा, यानी ए और सी आपके यहाँ पर सही आंसर होंगे। अगला क्वेश्चन है, कुणाल ने कपड़ों की बंधेज की रंगाई पर कार्यशाला करने के लिए अपने विद्यालय में एक स्थानीय कारीगर को आमंत्रित किया। अब देखिए, एक कुणाल ने क्या किया है, एक स्थानीय कारीगर को आमंत्रित किया है जो क्या करता है, कपड़ों की रंगाई करता है। और स्थानीय कारीगर को आमंत्रित करने के उद्देश्य से क्या है, यानी क्यों आमंत्रित किया गया कि आप आएँ यहाँ पर इस कार्यशाला में आ, क्या करें, आप बताएं कपड़ों की जो बंधेज की रंगाई है किस प्रकार से की जाती है। तो इसके अतिरिक्त यानी आ, कौन सा उद्देश्य, तो चार में से तीन आपके उद्देश्य यहाँ पर शामिल होंगे और आपको बताना है यहाँ पर कौन सा उद्देश्य शामिल नहीं होगा, यानी ये जो कार्यशाला का आयोजन किया गया इसमें कौन सा उद्देश्य नहीं होगा। तो इसमें यह शिक्षार्थी कारीगर के ज्ञान और कौशल की सराहना करें, तो बिल्कुल सही बात है। आपको बताना है इसके अतिरिक्त यानी कौन सा उद्देश्य को शामिल नहीं करता, वही हमारा आंसर सही होगा। शिक्षार्थी टाई और रंगाई में उपयोग होने वाली तकनीक की सराहना करें, बिल्कुल सही है। विद्यार्थियों को स्थानीय भाषा सीखने में मदद करना, तो देखिए अगर कोई स्थानीय कारीगर को बुलाया गया है तो वो अपने, यानी जिस चीज़ का वो कारीगर है, रंगाई का कार्य जो कारीगर है, तो वो उसी के बारे में बताएगा। स्थानीय भाषा का यहाँ पर कोई लेना देना नहीं है क्योंकि वो भाषाविद तो है नहीं, तो यही हमारा सही आंसर होगा, यानी ये उद्देश्य इससे सफल नहीं होगा इस यानी कार्यशाला से, तो ये हमारा सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मेहर के पास कक्षा में कुछ शिक्षार्थी हैं जो प्राकृतिक आपदा के कारण अपने मूल स्थान से विस्थापित हो गए और उन्हें विद्यालय वातावरण में समायोजित करने में समस्या है। एक EVS शिक्षक के रूप में आप क्या करेंगे? तो देखिए यहाँ पर आपको बताया गया है कि आप एक टीचर हैं एक विद्यालय के, और प्राकृतिक आपदा के कारण यानी कहीं पर प्राकृतिक आपदा आई है और वहाँ से कुछ जो स्टूडेंट्स हैं वो मूल स्थान से विस्थापित हो गए हैं और विद्यालय वातावरण में वो समायोजित करने में उनको समस्या है, तो आप क्या प्रयास कर सकते हैं उन शिक्षार्थियों को लेकर जो कि प्राकृतिक आपदा के कारण विस्थापित हो चुके हैं। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, धैर्यवान होंगे ताकि वो स्वाभाविक रूप से समय के साथ समायोजित हो सकें। तो केवल आपके धैर्य रखने से कुछ होना नहीं है, तो ये आंसर सही नहीं होगा। फिर है, केवल विस्थापित शिक्षार्थियों का एक अलग समूह बनाएंगे और उस समूह कार्य देंगे, तो ये भी आपका उतना उचित नहीं होगा क्योंकि आपको सभी को एक समान लेकर यहाँ पर पढ़ाना होगा। फिर उन्हें एक तथ्य के रूप में विस्थापन को तुरंत स्वीकार करने और आगे बढ़ने के लिए प्रोत्साहित करेंगे, तो विस्थापन को इतनी जल्दी तुरंत ही वो स्वीकार नहीं कर पाएंगे, तो ये भी आपका आंसर सही नहीं होगा। फिर उन्हें अन्य शिक्षार्थियों के साथ बातचीत करने में मदद करेंगे और उनकी कहानियों को भी साझा करेंगे, तो बिल्कुल सही पॉइंट ये आपका होगा, क्योंकि जब वो शिक्षार्थी जो विस्थापित हुए हैं और उनको वातावरण में, जो विद्यालय का वातावरण है उसको समायोजित करने में समस्या है, तो निश्चित तौर पर जब शिक्षार्थियों के साथ वो बातचीत करेंगे तो उनकी कहानियों को भी आपस में साझा करेंगे तो वो कंफर्टेबल होंगे उस वातावरण से, उस इन्वायरमेंट से। तो सही आंसर होगा हमारा। फिर है एट नंबर क्वेश्चन, समुदाय संसाधन के रूप में उपयोग करने का औचित्य है, यानी क्या औचित्य है समुदाय संसाधन के रूप में, यानी जो समुदाय है उसका संसाधन के रूप में किस प्रकार से यूज किया जा सकता है, उसका क्या औचित्य है, उसके बारे में आपको बताना है। तो यह यह समुदाय में सभी ज्ञान को अनायास स्वीकार करने में मदद करता है। तो देखिए ये हमारा सही नहीं होगा। फिर यह बिना प्रश्न करे स्थानीय ज्ञान को लोकप्रिय बनाने, फैलाने में मदद करता है, और जब आप प्रश्न नहीं करेंगे तो ज़्यादा आप सीख नहीं पाएंगे। फिर यह समुदाय को अपने बच्चों के सीखने में हिस्सेदारी और इसमें उन्हें शामिल होने की ज़रूरत है, तो बिल्कुल सही पॉइंट। और हमने आपको पहले ही बताया था, हमेशा आपको चाइल्ड सेंटर्ड ही रहना है, यानी बच्चे के भले के लिए ही यहाँ पर आपको वही पॉइंट सही करना है जो कि बच्चों की भलाई के लिए हो, बच्चों का पार्टिसिपेट यानी पार्टिसिपेशन उसमें आपको दिखाई दे, यानी कि सीखने में हिस्सेदारी हो और बच्चे भी उसमें शामिल हो, और शामिल नहीं करने पर जो समुदाय है वो क्या होगा, नाराज़ होगा। तो ये भी पॉइंट गलत है, सही आंसर होगा थर्ड नंबर। अगला क्वेश्चन है, आरोही ने अपने शिक्षार्थियों को अपनी कक्षा में मानचित्र खींचने को कहा, यह क्रियाकलाप किसका विकास करने में सहायक होगा। यानी आपसे कहा गया कि आपको क्या करना है, एक मैप ड्रॉ करना है और मैप के माध्यम से आपका कौन सा कौशल यहाँ पर विकसित होगा, ये पूछा गया है। तो पूर्वानुमान गणना के कौशल, आंकड़ों के अभिलेख, आंकड़ों के अभिलेखन या भूदृश्यों को खींचने का कौशल। तो निश्चित तौर पर अगर हम यहाँ पर बात करें नवे नंबर के क्वेश्चंस की, तो यहाँ पर आपका जो आंसर सही होगा वो है भूदृश्यों को खींचने का जो कौशल है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा मैप खींचने से, मानचित्र को खींचने से। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या पाठ्यचर्या के विकास के लिए मार्गदर्शक सिद्धांत नहीं है। तो नहीं पॉइंट आपको हमेशा याद रखना है, तीन तो इसमें होंगे जो पाठ्यचर्या का क्या करेंगे, विकास करेंगे, उसके लिए मार्गदर्शक होंगे, लेकिन एक यहाँ पर मार्गदर्शक नहीं होगा। तो विद्यालयी ज्ञान को ब्रह्म विश्व से जोड़ना, तो ये कोई यहाँ पर हम ये कह लें ये तो पाठ्यचर्या के विकास का एक कारण हो सकता है। फिर सुनिश्चित करना कि अधिगम रटंत विद्यंतियों से परे हो, तो बिल्कुल सही बात है, स्मरण की बात ना हो, रटने की बात ना की जाए, उन विधियों से परे हो, ये सुनिश्चित किया जाए इस पाठ्यचर्या के विकास के लिए वो मार्गदर्शक होगा। फिर है परीक्षा को आसान बनाना, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप परीक्षा को आसान बनाएं, तो यही हमारा सही आंसर होगा, यानी ये सिद्धांत नहीं होगा पाठ्यचर्या के विकास का। पाठ्यचर्या को समृद्ध करना ताकि यह पाठ्य पुस्तकों का सीमित ना रहे, तो ये भी हमारा पॉइंट सही है, यानी कहीं ना कहीं इसमें पाठ्यचर्या का आपका विकास ही हो रहा है। तो आंसर सही होगा थर्ड नंबर, जिसमें परीक्षा को आसान बनाना, ये आपका पाठ्यचर्या का विकास यहाँ पर नहीं किया जा रहा है, बल्कि आप उसे यहाँ पर डीमोरलाइज कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन है, EVS में शिक्षार्थियों के आकलन करते समय बचना होगा, यानी किस चीज़ से आपको बचना है।
evs में जब आप विद्यार्थी का क्या कर रहे हो, असेसमेंट कर रहे हो, आकलन कर रहे हो, तो उस करते समय किस चीज़ से आपको यहाँ पर बचे रहना है। जानकारी एकत्रित करने के विभिन्न तरीकों के उपयोग करने से, तो ये तो आप बिल्कुल उपयोग करेंगे, तो ये आपका आंसर यानी गलत होगा, हम ये कह लें पॉइंट आपका सही है लेकिन आंसर गलत होगा। फिर है अधिक सटीक विवरण के लिए घटना की तत्काल रिकॉर्डिंग करने से, तो ये भी आप करेंगे। फिर है आकलन के आधार के समूह का उपयोग करने से, तो ये भी आपका सही होगा। फिर है आकलन करते समय तकनीकी भाषा के उपयोग करने से, तो देखिए जो तकनीकी भाषा है उसका आप उपयोग ना करें। वही आपसे कहा गया है कि evs में शिक्षार्थियों के आकलन करते समय किस चीज़ से आपको बचना होगा, यानी कौन सी चीज़ आपको नहीं करनी है, तो वो है तकनीकी भाषा का उपयोग। आप टेक्निकल लैंग्वेज का अगर ज़्यादा यूज करेंगे आकलन करते समय तो वो बच्चों की समझ के परे हो जाएगी और आपका आंसर यही सही होगा, यानी इससे आपको हमेशा बचना होगा। फिर है अगला क्वेश्चन, रोनाल्ड रॉस के बारे में कक्षा पाँच में कहानी है जिसको 1902 में चिकित्सा के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था, और जब उसने सिकंदराबाद के अस्पताल में काम करते हुए यह खोज की कि मच्छर मलेरिया फैलाते हैं, उन्होंने अपने शब्दों में बताया कि कैसे उन्हें मच्छरों का पीछा करते हुए समय बिताया, मच्छरों के पेट को खोलने के लिए उसे काटा और उसका सूक्ष्मदर्शी के नीचे अवलोकन किया। रोनाल्ड रॉस की कहानी को evs में शामिल करने का क्या होगा, यानी जो रोनाल्ड रॉस की कहानी है इसे evs में क्यों शामिल किया गया, ये आपसे पूछा गया है। तो इसे हम evs में भी पढ़ते हैं एज अ जीके के क्वेश्चन के रूप में कि जो मलेरिया की खोज है किसने की थी, वैज्ञानिक रोनाल्ड रॉस ने की थी, और इसके लिए उनको नोबेल प्राइज़ भी दिया गया था नाइनटीन टू में, यानी 1902 में। और आपसे यहाँ पर पूछा गया है evs के परिप्रेक्ष्य में कि वहाँ पर कौन-कौन से जो आंसर हैं वो आपके सही हों, कौन-कौन से पॉइंट सही होंगे इस कहानी को यहाँ पर पाठ्यक्रम में रखने पर। तो देखिए शिक्षार्थियों को वैज्ञानिक प्रक्रियाओं के बारे में समझने में मदद करेगा, तो बिल्कुल सही पॉइंट है। इससे पता चलेगा कि जो वैज्ञानिक प्रक्रियाएं हैं वो किस प्रकार से होती हैं। फिर शिक्षार्थियों को नया लिखने के लिए प्रेरित करना, तो ये भी हमारा आंसर जो है वो सही होगा। तो ये जो आंसर है ये हमारा थोड़ा सा सही नहीं होगा यहाँ पर, क्योंकि शिक्षार्थियों को नया लिखने के लिए प्रेरित करने का कोई सेंस नहीं है, क्योंकि यहाँ पर केवल वैज्ञानिक प्रक्रियाओं की बात की जा रही है। शिक्षार्थियों को विभिन्न खोजों के बारे में अधिक रोमांचक कहानियों को इकट्ठा करने के लिए प्रोत्साहित करना, तो ये हमारा पॉइंट सही होगा, क्योंकि खोज की है वैज्ञानिक रोनाल्ड रॉस ने, तो उसी से जुड़ी हुई कहानी है, तो इससे क्या होगी, जो शिक्षार्थी होंगे उनको खोज से संबंधित चीज़ें पता चलेंगी और वो प्रोत्साहित होंगे। विज्ञान के इतिहास की सराहना करना, तो ये भी आपका एक सही पॉइंट हो सकता है। तो बी पॉइंट आपका नहीं होगा, बाकी सभी पॉइंट होंगे, यानी जो आपका आंसर सही होगा वो होगा ए सी डी। तो ए सी डी आपका राइट आंसर यहाँ पर होगा। अगला क्वेश्चन है, भूषण अपनी कक्षा दो की भाषा की कक्षा में थीम यात्रा को एकीकृत करना चाहते हैं, आप किस संसाधन से सुझाव देंगे जो कक्षा में संपादन के लिए उपयुक्त है। यानी यात्रा थीम पर आपको क्या करना है, एकीकृत करना है।
यात्रा थीम को एकीकृत करना है कक्षा में, तो किस संसाधन का सुझाव यहाँ पर देना होगा? तो इसमें है आपका यात्रा पर श्रव्य दृश्य विकल्प, उसके बाद यात्रा पर कविता, यातायात के साधनों पर मॉडल या बच्चों के यातायात पर अपने अनुभव। तो सही आंसर होगा फ़ोन नंबर। बच्चों के यातायात पर अपने अनुभव आपके सबसे उपयुक्त हैं, क्योंकि आप श्रव्य दृश्य क्लिप करेंगे तो उनसे बच्चे सीखेंगे ज़रूर, लेकिन कम सीखेंगे। फिर एक कविता से यहाँ पर कम सीखेंगे। यातायात के साधनों पर अगर कोई मॉडल देखते हैं उससे भी सीखेंगे, लेकिन कम सीखेंगे। लेकिन सबसे उपयुक्त है यातायात पर बच्चों के अनुभव, क्योंकि इससे क्या होगी, डिबेट होगी और बच्चों की जो चिंतन प्रणाली है उसमें भी जो वृद्धि है वो देखने को मिलेगी। यानी बच्चे ज़्यादा सोचेंगे और अपने अनुभव साझा करेंगे, जो कि आपके लिए सबसे ज़्यादा उपयुक्त रहने वाला है किस थीम से रिलेटेड, जो कि आपकी थीम है ट्रैवल यानी कि यात्रा, यानी किस प्रकार से कहाँ की, किस छात्र ने कहाँ की यात्रा की, वो आपस में अपने अनुभव साझा कर सकते हैं। फिर अगला क्वेश्चन, EVS में शिक्षार्थी पोज में एक भिखारी लड़के के बारे में अपने अवलोकन को साझा करती है। यानी एक शिक्षार्थी है, वो यहाँ पर एक भिखारी लड़के के बारे में अपने अवलोकन साझा करती है और जानना चाहती है कि उसके माता पिता उसे स्कूल क्यों नहीं भेजते हैं। ही एक शिक्षक के रूप में आप शिक्षार्थी को कैसे जवाब देंगे? तो देखिए, आप शिक्षक हैं, आपसे यानी आप एक शिक्षक हैं और आपसे कोई जो विद्यार्थी है वो आपसे पूछता है एक भिखारी लड़के के बारे में, उसने अवलोकन किया और वो आपसे पूछता है कि जो इस भिखारी लड़के के माता पिता हैं वो उसे स्कूल क्यों नहीं भेजते हैं, इसका कारण आपको बताना है वहाँ पर एज ए टीचर। तो आप वहाँ पर क्या बताएंगे, आप उसे सुनेंगे पर अपने पाठ्य योजना तक ही सीमित रखेंगे। तो ये आपके लिए एक गलत पॉइंट होगा। ऐसा नहीं होगा कि आप केवल सुन लें और उसे पाठ्य योजना तक सीमित रहें, तो ये आंसर गलत होगा। फिर अब भारत में भिखारियों की स्थिति की व्याख्या करेंगे, तो देखिए इसका कोई मतलब नहीं है, क्वेश्चन आपसे कुछ और पूछा गया है और आप पूरे ऑल ओवर जो सभी भिखारी हैं उनकी स्थितियों की व्याख्या करेंगे तो उससे कुछ परिणाम निकलना नहीं है। फिर इस विषय को शिक्षार्थी के साथ अलग में चर्चा करेंगे, तो देखिए अलग में चर्चा करेंगे तो कहीं ना कहीं आप यहाँ पर उसे अलग इस चीज़ के बारे में बताएंगे तो जो बाकी बच्चे हैं उनके मन में भी तो इस प्रकार के सवाल उठ सकते हैं, तो उन बच्चों का यहाँ पर अहित होगा कहीं ना कहीं, तो ये भी पॉइंट सही नहीं होगा। फिर सबसे पहले उसके अवलोकन की सराहना करेंगे और पूरी कक्षा में इस पर चर्चा करेंगे, तो बिल्कुल सही पॉइंट है। सबसे पहले अवलोकन की प्रशंसा करना है कि बच्चे ने इस प्रकार से सोचा और कहीं ना कहीं इस प्रकार का अवलोकन किया और फिर पूरी कक्षा में इस पर चर्चा की जाएगी कि किस प्रकार से, यानी जो रीजन्स हैं वो बताए जाएंगे कि क्यों इस भिखारी लड़के के जो माता पिता हैं उसे स्कूल नहीं भेजते हैं, क्या कंडीशन है, इस पर पूरी डिबेट यहाँ पर कक्षा में होगी जिससे सभी बच्चे आपस में इस बारे में जान पाएंगे। तो कहीं ना कहीं जहाँ पर भी डिबेट हो वही पॉइंट हमारा सबसे ज़्यादा यहाँ पर सही होगा।
अब आज का लास्ट और 15 नंबर जो क्वेश्चन है वो है आपके लिए खेल और पहेलियाँ evs के शिक्षण और अधिगम के महत्वपूर्ण हिस्से हैं, क्योंकि यानी जो evs की अगर हम बात करें, जो शिक्षण है, अधिगम है, वहाँ पर खेल और पहेलियों को भी शामिल किया गया है। तो इससे बताया गया है ये क्यों महत्वपूर्ण है, क्यों इम्पोर्टेंट है, इससे क्या आप यहाँ पर बेहतर सीख सकते हैं वो आपको बताना है। तो इससे क्या होता है, जो कक्षा की एक रास्ता से विराम प्रदान करते हैं, तो ये कोई यहाँ पर सेंस नहीं हुआ। फिर है ये शिक्षार्थियों को मज़े करने का समय प्रदान करते हैं। देखिए मज़े करने के लिए कोई चीज़ यहाँ पर नहीं करनी है। फिर वे शिक्षार्थियों को अपने आप पैटर्न खोजने को देते हैं, इनका कक्षा में संपादन करना आसान है, तो ये भी सही पॉइंट नहीं होगा। सही पॉइंट होगा थर्ड नंबर, यानी वे शिक्षार्थियों को अपने आप पैटर्न खोजने को देते हैं। तो जो भी पहेलियाँ हैं, जो भी खेल हैं, वो कहीं ना कहीं एक सोचने की जो प्रवृत्ति है वो बढ़ाते हैं कि किस प्रकार से इसका जो आंसर है वो यहाँ पर क्या रहने वाला है, ये कहीं ना कहीं बच्चे सोचते हैं। तो इससे होता यह है कि वो पैटर्न को खोज पाते हैं। तो ये इसीलिए जो evs का शिक्षण है, अधिगम है, वो आपका इस महत्वपूर्ण हिस्सा है evs के अधिगम का, जो आपके खेल हैं या फिर जो आपकी पहेलियाँ हैं। तो ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, 15 क्वेश्चन थे evs की पेडागॉजी से रिलेटेड। तो हमारी चार क्लासेस इस क्लास के बाद कंप्लीट होती हैं और अगली क्लास में फिर जो हमारे 15 क्वेश्चन होंगे, और ये सभी आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं और उनको भी हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। और साथ ही साथ जो साइंस के क्लासेस हैं वो भी कुछ जल्द ही आपको यूट्यूब में देखने को मिलने वाली है। तो आप इसी तरीके से चैनल से जुड़े रहें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में न्यू इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ, और तब तक के लिए धन्यवाद।